ओके प्यारे बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं और एक बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन अपने सामने आया हुआ है। पढ़ते हैं क्वेश्चन क्या है। The length of two, two parallel sides of a trapezium are 28 centimetre and 40 centimetre. कह रहा है the length of two parallel sides of a trapezium, trapezium means समलंब चतुर्भुज। एक समलंब चतुर्भुज की दो समांतर भुजाएं जिनमें से एक कितनी बच्चों 28 सेंटीमीटर और दूसरी क्या है 40 सेंटीमीटर। इस समलंब की जो दो समांतर भुजाएं हैं उनमें से एक 28 सेंटीमीटर है और दूसरी 40 सेंटीमीटर है। If the length of each of its other two sides, और इसकी जो बाकी दो साइड्स हैं उनमें से प्रत्येक कितने के है 12 सेंटीमीटर के, then the area of trapezium, तो इस ट्रेपीजियम का एरिया क्या होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन। चलिए पहले तो समझते हैं ट्रेपीजियम क्या है। बच्चों इस तरीके से ऐसे होता है ट्रेपीजियम, पीछे हम बता चुके हैं। ये दो पैरेलल साइड्स हैं इस तरीके से, इस तरीके से, ये साइड ये साइड पैरेलल, ये ए ये बी है, सी डी। एक है ये बच्चों 28 सेंटीमीटर है और ये 40 सेंटीमीटर है, कितना है 40 सेंटीमीटर है ना। दो पैरेलल साइड्स हैं, उनमें से एक है 28 और एक है बच्चों 40 सेंटीमीटर। क्लियर। अब देखिए इनमें से बची दो साइड्स ये और ये दोनों बराबर हैं, ये 12 है तो ये भी बच्चों क्या है 12 है। क्लियर है ना। एक काम करते हैं, इसको ऐसे मिला देते हैं ये चीज, इसको ऐसे मिला देते हैं ये चीज, है ना। तो अगर ये यहां से यहां तक 28 है, इसको पॉइंट लिख लेते हैं, ये ई है ये एफ है, तो अगर ए बी 28 है तो यहां से यहां तक ये भी क्या होगा बच्चों 28 होगा कि नहीं होगा। क्लियर। अगर ये इतना 28 है तो ये भी क्या है 28 होगा, होगा कि नहीं होगा। अब यहां से यहां तक की अगर बात करें कि ये 28 हो गया, अब ये चीज, ये चीज और ये चीज दोनों इक्वल होंगी। क्यों? क्योंकि देखना ध्यान से, ये 12 है, ये भी 12 है, ये जितना है उतना ये है, मतलब इन दोनों ट्रायंगल्स में दो साइड्स बराबर हैं तो तीसरी साइड अपने आप क्या होगी, बराबर होगी। It means DE जो साइड है ये इक्वल होगी किसके, एफ सी। डीई इक्वल क्या होगा, एफ सी। एक चीज ये पता चल गई हमको, डीई इक्वल क्या होगा, एफ सी, ये श्योर है, मतलब जितना ये होगा उतना ये होगा। पूरा था 40, उसमें से 28 अगर हटा दें तो कितना बचेगा, 40 में 28 माइनस करोगे बच्चों कितना आ जाएगा, 40 में 28 माइनस किया तो कितना आ गया 12। मीन्स ये और ये मिला के क्या है 12, उसमें दोनों चीजें बराबर हैं। Then D E equal F C equal क्या हो जाएगा, बराबर बराबर डिवाइड करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, मतलब ये चीज क्या आ गई सिक्स। अब ये सिक्स है, ये ट्वेल्व है, तो इस ट्रायंगल में, इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये हमेशा क्या है, राइट एंगल होगा, क्योंकि बिल्कुल परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, सीधे सीधे मिलाए हैं तो ये परपेंडिकुलर है। अब ये ट्वेल्व है बच्चों, ये सिक्स है, तो राइट एंगल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा ए डी स्क्वायर इक्वल होगा A E square plus D E square होगा ना। तो ए डी कितना है बच्चों, ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर हो गया। ए ई कितना है फाइंड करना है, A E square plus D E कितना है, डी ई आ रहा है आपका सिक्स, सिक्स का स्क्वायर हो गया, हुआ ना। तो one forty four A E square plus six का स्क्वायर थर्टी सिक्स, तो ए ई स्क्वायर कितना आ जाएगा, ए ई स्क्वायर हो जाएगा बच्चों one forty four minus thirty six means one zero eight. A E square equal one zero eight आ गया, इसको लिख सकते हैं thirty six into three. Thirty six का स्क्वायर रूट क्या होता है बच्चों, सिक्स, तो ए इक्वल क्या हो जाएगा सिक्स और थ्री का रूट रूट थ्री। तो ए ई की वैल्यू बच्चों क्या आ गई सिक्स रूट थ्री। यहां तक क्लियर हुआ। देखिए हमने क्या किया हुआ है कि ये ट्वेंटी एट था तो ये भी बच्चों क्या होगा ट्वेंटी एट। अब ये ट्वेंटी एट, अब ये देखना है हमको डी ई और एफ सी ये दोनों पहले तो बराबर होंगे, ये समझ लो। क्यों, देखो ये ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट इक्वल हो गया। अब ये ट्रायंगल देखना, ये ट्रायंगल देखना, ये दो ट्रायंगल में ये साइड ट्वेल्व, ये साइड ट्वेल्व और ये और ये दोनों में बिल्कुल सेम है, मतलब इस ट्रायंगल में और इस ट्रायंगल में ये साइड, ये साइड, ये साइड, ये साइड इक्वल है, तो तीसरी साइड अपने आप इक्वल हो गई। मतलब इस ट्रायंगल की ये साइड और इस ट्रायंगल की ये साइड बिल्कुल बराबर होंगी, मतलब जितना डी ई होगा उतना एफ सी होगा। क्लियर, इसीलिए लिखा है D E equal F C, मतलब ये दोनों पोर्शन क्या होंगे बराबर। अब पूरा बच्चों क्या था फोर्टी, फोर्टी में अगर हम यहाँ ट्वेंटी एट हटा दें तो क्या बचेगा बारह, ट्वेल्व बचेगा ना, बारह तो बचेगा। अब बारह में ये चीज और ये चीज बराबर है तो दोनों को इक्वल इक्वल कर दिया, तो D E equal F C बराबर क्या हो गया सिक्स, है ना, मतलब डी ई भी सिक्स है और एफ सी भी सिक्स है, तो ये सिक्स आ गया। अब ये था आपका राइट एंगल ट्रायंगल, इसमें पाइथागोरस थ्योरम का यूज कर दिया तो इससे हमारा ए ई इक्वल क्या आ गया सिक्स रूट थ्री आ गया। अब six root three A E, अब जरा ध्यान से देखो ये क्या है बच्चों, ये ट्रेपीजियम की हाइट ही तो है या दोनों पैरेलल साइड्स के बीच की डिस्टेंस ही तो है। ये साइड और ये साइड पैरेलल थी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस यही तो होगी। तो ट्रेपीजियम का एरिया क्या होगा, then area of trapezium, then area of trapezium क्या होगा बच्चों, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम क्या होता है, one by two into sum of parallel sides, parallel sides into distance, इनके बीच की डिस्टेंस। क्लियर है ना। तो one by two sum of parallel side, समांतर भुजाओं का योग कितना हो जाएगा, ये 28 है, ये कितनी थी 40, तो one by two into twenty eight plus forty into इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, इनके बीच की डिस्टेंस क्या है, ए ई, ए ई डिस्टेंस ही तो है, चाहिए ले लो, चाहिए है तो दोनों चीज सेम, इंटू सिक्स रूट थ्री आ गया। कितना आ जाएगा बच्चों, one by two into forty and twenty eight sixty eight into six root three, two से डिवाइड किया थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री एट चार twenty four, two three six है eighteen and two twenty root three centimetre square. तो इस समलंब चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल आएगा बच्चों वो कितना आ जाएगा, 204 रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, तो समझ में आ गया होगा। इसका एक दूसरा तरीका भी हो सकता है, दूसरा तरीका क्या वो भी ऐसे बता दे रहे हैं। देखो बच्चों अभी तो हमने ये डायरेक्टली फार्मूले से निकाल लिया, एक और तरीका हो सकता था, जैसे ये ट्रायंगल है, ट्रायंगल का ये राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया बच्चों क्या होता है, one by two base into height, तो वन बाई टू बेस पता है, हाइट पता चल जाएगी कि नहीं पता चल जाएगी, है ना। तो इस तरीके से ट्रायंगल का एरिया भी निकाल सकते हैं हम, इस ट्रायंगल का एरिया, इस ट्रायंगल का एरिया, फिर ये क्या बन गया आपका, ये स्क्वायर बन गया। तो दो ट्रायंगल का एरिया और एक स्क्वायर का एरिया, इन सभी को अगर ऐड कर देंगे तब भी बच्चों इतना आ जाएगा आपका आंसर। तो वो थोड़ा सा लेंदी पड़ जाएगा, ज़्यादा कैलकुलेटिव हो जाएगा, तो आप वो मत करिएगा, जो बताया इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। क्लियर है ना, बात समझ गए। तो दोनों ही तरीके फिलहाल हमने आपको बता दिए। दूसरा तरीका क्या है बताया, इस ट्रायंगल का एरिया निकाल लेंगे, इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, one by two base into height, height हमें पता ही है, तो one by two base into height, इस ट्रायंगल का एरिया आ गया, जितना ट्रायंगल के इसका एरिया होगा उतना इसका होगा, तो इसका भी उतना हो गया। फिर इस ये स्क्वायर बन रहा है क्योंकि ये 28 है तो ये भी क्या है 28 है, है ना। और इस तरीके से यहाँ पर ये चीज स्क्वायर नहीं बनेगा, ये क्या बन जाएगा, रेक्टेंगल बन जाएगा, क्योंकि ए ई इक्वल कितना आ रहा है बच्चे, सिक्स रूट थ्री आ रहा है, तो ये स्क्वायर ना बन के रेक्टेंगल बन जाएगा। ये 28 है, ये 28 है, मतलब इस रेक्टेंगल की लेंथ क्या आ जाएगी 28 और विड्थ क्या आ जाएगी सिक्स रूट थ्री। तो इस रेक्टेंगल का एरिया और इस ट्रायंगल का एरिया और इस ट्रायंगल का एरिया सभी को ऐड कर देंगे तो इस पूरे ट्रेपीजियम का एरिया आ जाएगा। बट वो मत करिएगा क्योंकि वो लेंदी प्रोसेस, तो आपको पहले ये सीखना। और इस तरीके से इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा बच्चों वो कितना आ जाएगा, 204 रूट थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न की। ओके बच्चों चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन ये भी है। The perimeter of a sheet of paper in the shape of a quadrant of a circle. The perimeter of a sheet of a paper, एक कागज का टुकड़ा है जिसका शेप, जिसकी आकृति है The quadrant of a circle, जिसकी आकृति कैसी है, एक वृत्त के चतुर्थांश, क्वाड्रेंट का मतलब चतुर्थांश, इस शेप का ये कागज है और इसका पेरीमीटर कितना दिया है, परिमाप कितना दिया है, 75 सेंटीमीटर है। Then its area would be, तो इसका एरिया क्या होगा, चलिए देखते हैं। देखो बच्चों, जो क्वाड्रेंट होता है, ये जैसे सर्किल है, ये सर्किल हो गया, सर्किल का क्वाड्रेंट क्या होता है, चतुर्थांश क्या होता है, चतुर्थ भाग क्या होता है, इस तरीके से, है ना। ये तो ये कहलाता है चतुर्थांश। ध्यान दो, हम इसको हाईलाइट कर दे रहे हैं इस तरीके से, ये ये चीज है, ये कहलाता है चतुर्थांश, क्वाड्रेंट ऑफ ए सर्किल कहलाता है। और इसका पेरीमीटर बच्चों कितना दिया है, 75 सेंटीमीटर। ध्यान दो, अगर इस सर्किल की रेडियस are है तो ये आर है, तो ये भी क्या है, आर है, ये चीज आर है, ये सेंटर है, ये आर है, ये आर है, तो अब बचा ये, ये कितना होगा। देखिए पीछे हमने बताया था कि ये जो हम निकालते हैं, ये एंगल कितना, चतुर्थांश में ये एंगल कितना होता है, 90 डिग्री। तो पूरे सर्किल की जो सरकमफेरेंस होती है बच्चों, वो क्या होती है, 2 पाई आर होती है। तो इतना 90 डिग्री पार्ट के अगर हम सरकमफेरेंस निकालें तो 90 डिग्री पार्ट की जो सरकमफेरेंस होगी, इसको हम बोल देते हैं circumference of, circumference of circle sector, circle sector. इतना, इतना, इतना कितना होगा, जरा ध्यान देना बच्चों, ये कितना हो जाएगा। देखिए ये हो जाएगा 2 पाई आर इंटू 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, 90 अपॉन 360 हो जाएगा। 90 अपॉन 360 मीन्स 1/4 है ना। तो ये कितना हो जाएगा, पाई आर अपॉन 2 हो जाएगा। अगर हम इसको नाम लिख लें ए बी, तो ए बी इक्वल क्या हो जाएगा बच्चों, pi r by two. A B equal हो जाएगा पाई आर बाई टू। और अगर हम पूरे के इसकी बात करें, पूरी सरकमफेरेंस की बात करें, तो ये कितना हो जाएगा, total circumference of quadrant, total circumference ऑफ क्वाड्रेंट ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा आपका pi r by two plus r plus r plus r plus r हो जाएगा, means pi r by two plus two r होगा। ये चीज समझ में है बच्चों। इतना जो ए बी पोर्शन है, ए बी पोर्शन हमारा कितना आ गया, two pi r into ninety upon three sixty कर दिया तो कितना आ जाएगा pi r by two, pi r by two ये हमारा ए बी इतना पोर्शन आ गया जो राउंड राउंड आपको दिख रहा है ये। और हमें बात करनी है टोटल सरकमफ्रेंस, क्योंकि सरकमफ्रेंस क्या होता है बाउंड्री, तो ये प्लस ये प्लस ये होगा तो प्लस आर प्लस आर, तो इस तरीके से इस क्वाड्रेंट की जो सरकमफ्रेंस बनेगी वो क्या बनेगी, पाई आर बाई टू, तो इतना हो गया, फिर उसमें ये आर और ये आर ऐड कर दिया तो pi r by two plus r plus r means pi r by two plus two r ये बन गया। और ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना दिया है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये दिया है बच्चों pi r plus pi r by two plus two r की वैल्यू कितना है 75 है ना बच्चों, ठीक। अब इसमें आर कॉमन हो जाएगा तो आर कॉमन ले लेंगे तो कितना बचेगा बच्चों, pi by two plus two equal seventy five, तो इससे आर ये हो जाएगा twenty two by seven into two upon का टू ऐसे ही लिखा रहेगा प्लस टू इक्वल सेवेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा बच्चों आर सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन टू जा twenty eight, twenty eight and plus twenty two fifty, fifty upon कितना हो जाएगा फोर्टीन इक्वल सेवेंटी फाइव। तो इससे इसको बच्चों देखो 25 से डिवाइड करेंगे तो 25 थ्री जा हो जाएगा, 25 टू जा हो जाएगा, टू अपॉन सेवन आ जाएगा, तो r into two upon seven equal क्या हो जाएगा थ्री। इससे r की वैल्यू बच्चों क्या आ जाएगी, r equal हो जाएगा three into seven by two, means r की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी वन बाई टू। R की वैल्यू ट्वेंटी वन बाई टू आ गई तो कह रहा था इसका एरिया, इसका एरिया क्या हो जाएगा, then area of quadrant, then area of quadrant क्या हो जाएगा, क्वाड्रेंट का एरिया क्या होता है one by four pi r square into pi r square, यही होता है ना। तो कितना हो जाएगा वन बाई फोर और पाई की value twenty two by seven into r square means हो जाएगा twenty one by two into twenty one by two. इसको सॉल्व कर लेंगे बच्चों, कितना हो जाएगा टू से सेवन से डिवाइड किया थ्री, टू से डिवाइड किया इलेवन, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन बाई फोर टू जाए eight, one by eight into eleven into three thirty three into twenty one. इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई एट इंटू, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी वन थ्री जा sixty three means three six, twenty one three जा sixty three and six sixty nine, sixty nine. तो फाइनली ये सॉल्व करके कितना आ जाएगा, एट से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा एट एट जा सिक्सटी फोर, फाइव बचेगा, फिफ्टी थ्री हो जाएगा, तो एट सिक्स जा forty eight, five eight six eighty six point six centimetre square. तो इस तरीके से इसका आंसर बच्चों क्या आ जाएगा, eighty six point six centimetre square आ जाएगा। ये था आपका क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का जो रिक्वायर्ड आंसर आएगा बच्चों कितना आ जाएगा, eighty six point six centimetre square, है ना। किस तरीके से सॉल्व किया गया है, यहाँ पर pi r by two plus two r, ये जो टोटल सरकमफरेंस थी ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सेवेंटी फाइव था, इसको इक्वल कर दिया, आर हमने कॉमन ले लिया, फिर pi by two plus two equal seventy five, फिर पाई की वैल्यू रख दी twenty two by seven into two upon का पहले से था प्लस टू कर दिया। इस तरीके से सॉल्व किया तो वैल्यू क्या आ गई आर की ट्वेंटी वन बाई टू, और आर की वैल्यू ट्वेंटी वन बाई टू आ गई बच्चों। तो जब हमें रेडियस पता चल गई तो क्वाड्रेंट का जो एरिया होता है, क्वाड्रेंट का एरिया बच्चों क्या होता है, one by four pi r square. तो one by four pi r square, pi की वैल्यू रखी ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर की वैल्यू है ट्वेंटी वन बाई टू, तो into twenty one by two into twenty one by two कर दिया और इस तरीके से इसको सॉल्व कर लिया। तो फाइनली आंसर जो आया हमारा बच्चों कितना आ गया, eighty six point six centimetre square. तो इस तरीके से बच्चों आपने देखा कितना बढ़िया सा क्वेश्चन था और कितना बढ़िया तरीके से हम लोग ने इसको बाकायदा समझ लिया कि कैसे क्या होगा और ईजिली वे में इसको हम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से इसको सॉल्व कर लिया। तो चलिए अब इजाज़त दीजिए, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं प्यारे बच्चों, चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। और फिर से बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन आया हुआ है, the diagonal of a quadrilateral shaped field, एक चतुर्भुज के आकार का चतुर्भुज शेप में एक खेत है जिसका डायगोनल जो है वो 24 मीटर है, मीन्स विकर्ण 24 मीटर है, and the perpendiculars dropped on it, और इस विकर्ण पर, ऑन it का मतलब है इस विकर्ण पर, और इस विकर्ण पर जो लंब डाले गए हैं from the remaining opposite vertices, opposite vertices से विपरीत शीर्षों से जो लंब डाले गए हैं उनकी लंबाइयां क्या हैं, आठ मीटर और तेरह मीटर हैं। तो कह रहा है the area of the field, तो इस खेत का क्षेत्रफल क्या होगा। बच्चों क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखते हैं सॉल्व कैसे करेंगे। देखिए क्वाड्रिलेटरल चतुर्भुज कैसे भी बना लो, ऐसे ऐसे कुछ भी, ठीक है ना, इस तरीके से ऐसे बन गया ये क्वाड्रिलेटरल।
ठीक है, चतुर्भुज है। इसका जो विकर्ण है इस तरीके से, ये जो विकर्ण है बच्चों वो कितना है, नाम लिख लेते हैं ए बी सी और डी। इसका जो विकर्ण है B D, B D equal क्या गिवन है, 24 मीटर है ना। इसका जो विकर्ण है वो बच्चों कितना गिवन है, 24 मीटर। आप कह रहे हैं इसके विकर्ण पर विपरीत शीर्षों पर, ये विकर्ण है तो इसका एक विपरीत शीर्ष ये पड़ा, इसका एक विपरीत शीर्ष ये पड़ा। तो यहां से इस तरीके से जब हमने लंब ऐसे डाला, लंब का मतलब ये एंगल क्या है, 90 डिग्री है ना। तो ये कितना है, एक लंब है 8 मीटर, और दूसरा इस शीर्ष से जब ऐसे हमने लंब डाला तो कुछ इस तरीके से आएगा, ये एंगल क्या होगा, 90 डिग्री। तो ये कितना है बच्चों, 13 मीटर। तो ये पर्टिकुलर स्थिति यहाँ पर बन के सामने आ रही है। तो देखते हैं कि कैसे एरिया फाइंड करेंगे। देखो बच्चों, पहले तो ये समझ में आया कि ये ए बी सी डी एक क्या है, क्वाड्रिलेटरल है, जहां पर बी डी जो है वो इसका क्या है, विकर्ण है, जो कि 24 मीटर दिया है। फिर उसने कहा है कि इस विकर्ण से विपरीत शीर्षों, तो इसका एक विपरीत शीर्ष क्या पड़ रहा है बच्चों, ए, और दूसरा विपरीत शीर्ष क्या पड़ रहा है, सी। यहां से ये लंब डाले गए, तो ये जो लंब डाला गया है इस तरीके से, लंब का मतलब ये एंगल 90 डिग्री होगा, तो ये 8 मीटर है, और यहाँ पर जो ये लंब डाला गया तो ये 13 मीटर है, और इस तरीके से ये सिचुएशन आ गई। तो अब बताओ इस पूरे खेत का या इस क्वाड्रिलेटरल का जो एरिया होगा बच्चों, बहुत ध्यान से समझिएगा, इस ट्रायंगल का एरिया और इस ट्रायंगल का एरिया दोनों के, दोनों ट्रायंगल के एरिया के बराबर ही तो होगा, सम के बराबर। दोनों ट्रायंगल का एरिया निकाल लें और दोनों का क्या कर दें, सम कर दें, वही इस क्वाड्रिलेटरल का एरिया होगा कि नहीं। Is that clear? तो चलिए इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, देखो ये यहाँ पर 90 डिग्री बन रहा है, it means ये भी क्या हुआ, राइट एंगल ट्रायंगल हुआ, और ये, ये यहाँ पर 90 डिग्री बन रहा है, तो ये इस तरीके से यहाँ नीचे की तरफ राइट एंगल ट्रायंगल हुआ। मतलब ए बी डी भी एक आपका क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, और दूसरा बी सी डी भी क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है। तो यहां लिख दे रहे हैं triangle A B D and triangle B C D, triangle B C D both are right angled, both are right angled. Clear है? दोनों ट्रायंगल कैसे होंगे बच्चों, समकोण त्रिभुज हुए, समकोण त्रिभुज हुए। और समकोण त्रिभुज का एरिया क्या होता है, then area of triangle B C D, B C D triangle का एरिया क्या होगा, बी सी डी इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा। जब इसके एरिया की बात करेंगे तो ये हमारा क्या बन जाएगा, बेस, और ये क्या बन जाएगा, हाइट, है ना।
तो ये हो जाएगा one by two base into height. Base बच्चों ये चीज बेस का काम करेगी और बेस ये बी डी इक्वल कितना गिवन है 24, तो बेस हो गया आपका बेस इंटू हाइट, ऐसे लिख लो बेस इंटू हाइट मीन्स क्या हो जाएगा वन बाई टू, बेस कितना है बच्चों 24 और हाइट इसकी क्या है 8, ये तो हुआ। तो 2 से डिवाइड किया 12, 12 एट जा 96 मीटर स्क्वायर, इतने का एरिया ये आ गया। अब बात करते हैं area of, area of triangle A B D, A B D, इसका एरिया क्या होगा बच्चों, ये भी वही है राइट एंगल ट्रायंगल, तो वन बाई टू बेस, इसका बेस तो वही है और हाइट इसकी क्या है 13, one by two base means 24 और हाइट क्या है 13, 2 से डिवाइड किया 12, तो 12 थ्री जा thirty six means six three twelve twelve three fifteen, one fifty six metre square. तो बच्चों इस ट्रायंगल का एरिया इतना आ रहा है, इस ट्रायंगल का एरिया इतना आ रहा है, then area of field, then area of quadrilateral field, quadrilateral field, चतुर्भुज के आकार का जो खेत है उसका एरिया कितना होगा, दोनों ट्रायंगल के एरिया के सम के बराबर, मींस 156 प्लस 96 कितना हो जाएगा 662, 516 6 9 15 एंड 112 मीटर स्क्वायर। तो इस पर्टिकुलर फील्ड का जो एरिया आएगा बच्चों वो कितना आ जाएगा 252 मीटर स्क्वायर। तो देखा आपने किस तरीके से यहाँ पर हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया है। हमको क्वाड्रिलेटरल का एरिया बताना था, क्वाड्रिलेटरल फील्ड का एरिया बताना था, तो इस क्वाड्रिलेटरल फील्ड को हमने दो ट्रायंगल्स में, आ, डिवाइड कर लिया और दोनों ट्रायंगल्स हमारे कैसे हुए, राइट एंगल ट्रायंगल हुए, और राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालना हमारे लिए बहुत आसान होता है। और अंततः हमने दोनों ट्रायंगल के एरिया को फाइनली ऐड कर दिया, तो क्या निकल के आ गया, क्वाड्रिलेटरल का एरिया। वर्किंग क्या रही वो आपके सामने है, सब समझ गए होंगे किस तरीके से इस क्वेश्चन को यहाँ पर बच्चों सॉल्व किया गया होगा। बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर एक्सप्लेन हुआ है क्वेश्चन और बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। तो ये चीज सब समझ गया ना किस तरीके से किया गया था। तो चलिए अब बात कर लेते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। ओके बच्चों चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है। If two medians B E and C F of a triangle, एक त्रिभुज की दो माध्यिकाएं B E and C F, त्रिभुज ए बी सी है उसकी दो माध्यिकाएं हैं B E and C F intersect each other, एक दूसरे को कट करती हैं एट जी, जी पॉइंट पर कट करती हैं। And if B G equal G C, B G equal क्या है, सी जी है, और angle B G C equal क्या दिया है 60 डिग्री, और बी सी की लेंथ क्या दिया है 8 centimetre, then area of triangle A B C. तो इस त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल क्या होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन, चलिए समझते हैं कैसे करेंगे। देखिए बच्चों ये ट्रायंगल है ए बी सी, ध्यान देना एक ट्रायंगल है A B C, A B and C, ये एक ट्रायंगल है।
एक इसकी मीडियन है बी ई, यहाँ से ऐसे मीडियन, मीडियन का मतलब जो सामने वाली साइड के मिड पॉइंट पर मिलती है, तो ये हो गया बी ई। और दूसरी मीडियन क्या है, सी एफ, सी एफ का मतलब ये हो गया, ये मीडियन हो गई सी एफ। ये किस पॉइंट पर कट कर रही है, जी पॉइंट पर, तो ये पॉइंट क्या हो गया बच्चों, ये पॉइंट हो गया आपका जी पॉइंट, ये जी पॉइंट पर कट कर रही है, ठीक है ना। फिर कह रहा है if B G equal C G, B G मतलब जितना ये है उतना ही ये, ये दोनों साइड्स मींस ये साइड और ये साइड दोनों इक्वल हैं। फिर इसके बाद क्या कह रहा है, angle B G C equal 60 degree और angle B G C, B G C ये एंगल कितना है बच्चों, 60 डिग्री है। क्लियर, इतनी इंफॉर्मेशन यहाँ दी है। और एक चीज और बोल रहा है बी सी इक्वल 8 सेंटीमीटर है और बी सी इक्वल ये क्या दिया है 8 सेंटीमीटर, ठीक है ना। ये इतना सारा कुछ जो डेटा है वो क्वेश्चन में दिया है और उस डेटा के अकॉर्डिंग ही हमने यहाँ पर इस फिगर को ड्रॉ किया हुआ है। फिर से एक बार समझ लो, ट्रायंगल ए बी सी है जिसकी एक मीडियन है बी ई, इस तरीके से मीडियन का मतलब होता है जो इस साइड के मिड पॉइंट पर कट करती है, मतलब ई जो है वो इसका मिड पॉइंट है। इसी तरीके से मीडियन सी एफ है तो एफ जो है वो इस साइड का मिड पॉइंट होगा। मीडियन का मतलब मिड पॉइंट से होता है, साइड के मिड पॉइंट से। और ये दोनों किस पॉइंट पर कट कर रही थी, जी पॉइंट पर कट कर रही थी, तो इस तरीके से ये एंगल यहाँ पर क्या बना रहा है 60 डिग्री और बी सी इक्वल क्या गिवन है 8 सेंटीमीटर। चलिए बच्चों ठीक, देखो बच्चों ध्यान दो, अगर हम किसी पर्टिकुलर ट्रायंगल की बात करते हैं तो ट्रायंगल अगर हम कौन सा ले लें, जी बी सी, ये वाला ट्रायंगल ले लें, तो आप सब जानते हो किसी भी ट्रायंगल, दुनिया का कोई भी ट्रायंगल हो, किसी भी ट्रायंगल के एंगल्स का सम क्या होता है 180 डिग्री होता है, होता है कि नहीं होता है। तो इस ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो एंगल का सम क्या होगा 180 डिग्री, जिसमें से ये एंगल क्या है बच्चों 60। तो जाहिर सी बात है इस एंगल और इस एंगल का जो सम बचा होगा 180 में 60 अगर हटा दें तो इस एंगल और इस एंगल का सम क्या रहा होगा, 180 में 60 हटा दो मतलब 120। इन दोनों एंगल्स का सम क्या रहा होगा 120। अब दूसरी चीज आप देख रहे हैं कि इसमें ये साइड और ये साइड इक्वल है, तो इस साइड के अपोजिट ये एंगल और इस साइड के अपोजिट ये एंगल दोनों सेम होंगे, ये एंगल और ये एंगल दोनों सेम होंगे और दोनों का सम क्या है 120, दोनों का सम है बच्चों 120। और एक निष्कर्ष ये भी निकल रहा है कि दोनों एंगल्स क्या होंगे सेम, तो 120 को सेम पार्ट में डिवाइड करेंगे, दो बराबर भागों में डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 60 आएगा कि नहीं। मींस ये एंगल भी आपका क्या होगा 60 डिग्री और ये एंगल भी आपका क्या होगा 60 डिग्री। इतना क्लियर, मतलब ये जो ट्रायंगल हमने लिया है जी बी सी, इस ट्रायंगल में तीनों के तीनों एंगल्स हमें क्या शो हो रहे हैं 60 डिग्री हैं। और किसी भी ट्रायंगल में अगर तीनों एंगल्स सेम होते हैं it means वो ट्रायंगल कैसा होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है। कैसा होता है बच्चों इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज होता है। Means G B C triangle, G B C ये कैसा ट्रायंगल होगा इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा। ये कैसा ट्रायंगल होगा बच्चों? इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा ना, इक्विलेटरल ट्रायंगल। क्यों? क्योंकि इसके तीनों एंगल्स क्या हैं? सेम हैं। इक्विलेटरल ट्रायंगल because, यहां लिख देना, because all angles are same in this triangle, in this triangle. Clear है ना बच्चों? तो ये बात समझ में आ गई। तो ये जब पता चल गया कि ये कैसा ट्रायंगल है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो बताओ जितना इस ट्रायंगल का एरिया होगा वो क्या होगा? इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा? तो area of this triangle, area of this triangle, equilateral triangle का एरिया क्या होता है? एरिया ऑफ दिस ट्रायंगल क्या हो जाएगा बच्चों? Root three by four side square, side square. तो root three by four side कितना गिवन है बच्चों? एट। ये एट है तो ये भी क्या होगी? एट। अगर ये एट है तो ये भी एट होगी, ये भी एट होगी, क्योंकि एंगल्स इक्वल है, it means side भी क्या होगी? इक्वल होगी। तो एट का स्क्वायर, एट का स्क्वायर मीन्स कितना हो जाएगा? Root three by four into eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर, फोर से डिवाइड किया कितना आ गया? Sixteen root three, sixteen root three metre square आया ना। तो इस ट्रायंगल का एरिया बच्चों कितना आ गया? सेंटीमीटर स्क्वायर है, तो sixteen root three centimetre square. बच्चों इस ट्रायंगल का एरिया इतना आ गया। अब जरा ध्यान दो, ध्यान देना, एक मीडियन ये थी, एक मीडियन ये थी और एक मीडियन ये भी तो आएगी। इस तरीके से अगर हम बात करें तो एक मीडियन कुछ इस तरीके से आएगी कि नहीं आएगी, ऐसे है ना। तो तीन मीडियंस हो गए। और जब ये तीन मीडियंस हो जाती तो ध्यान देना बच्चों कि ये तीन पार्ट आपको दिखाई पड़ रहे होंगे, एक ये पार्ट दिखाई पड़ रहा है, मतलब एक ये ट्रायंगल दिखाई पड़ रहा है, और एक ये ट्रायंगल दिखाई पड़ रहा है, और एक ये ट्रायंगल दिखाई पड़ रहा है, और तीनों के एरिया क्या होंगे? सेम। मतलब इस ट्रायंगल का एरिया और इस ट्रायंगल का एरिया और इस ट्रायंगल का एरिया क्या होंगे? सेम होंगे। और इस ट्रायंगल का एरिया हम निकाल चुके हैं, it means इस ट्रायंगल ए बी सी का जो एरिया होगा उस एक छोटे ट्रायंगल मतलब जी बी सी का जो एरिया उसका थ्री टाइम्स होगा कि नहीं होगा? It means area of, area of triangle A B C equal क्या हो जाएगा बच्चों? Three times area of, area of triangle G B C होगा, जी बी सी। क्लियर है ना बच्चों? जो भी ट्रायंगल जी बी सी का एरिया है उसका थ्री टाइम्स होगा। क्यों? क्योंकि जितना एरिया इस ट्रायंगल का होगा उतना ही एरिया इस ट्रायंगल का होगा, उतना ही एरिया इस ट्रायंगल का होगा। क्लियर?
तो ये हो जाएगा three into sixteen root three means forty eight root three centimetre square. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा बच्चों कितना आएगा, forty eight root three centimetre square. इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया गया है। चलिए फिर से बता दे रहे हैं, देखिए एक ये ट्रायंगल था ए बी सी जिसमें बी ई एक मीडियन थी, सी एफ दूसरी मीडियन थी, दोनों मीडियन एक दूसरे को जी पर कट कर रही थी और यहाँ पर जो एंगल दिया था वो 60 डिग्री दिया था और ये भी साथ में दिया था कि बी जी इक्वल क्या है सी जी, मतलब जितनी ये है उतनी ये साइड है, मतलब ये साइड ये साइड इक्वल है। तो ये एंगल अगर 60 डिग्री दिया है तो त्रिभुज में तीनों एंगल का सम 180 होता है, उसमें से 60 अगर हटा दो तो इस एंगल और इस एंगल का सम क्या बनेगा, बचेगा 120, और उसमें भी ये साइड और ये साइड इक्वल है, it means ये दोनों एंगल्स भी इक्वल होंगे। तो 120 को इक्वली दो पार्ट में डिवाइड कर दिया तो 60 डिग्री और 60 डिग्री आ गए, मतलब ये एंगल भी 60 डिग्री होगा और ये एंगल भी क्या होगा 60 डिग्री। मतलब ये एक ऐसा ट्रायंगल बन के निकला जिसका प्रत्येक एंगल बच्चों क्या है 60 डिग्री और तीनों एंगल सेम है। It means हम इसको क्या बोलेंगे कि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल हुआ। It means triangle G B C क्या हुआ इक्विलेटरल ट्रायंगल, और इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है root three by four side square, और इसकी साइड हमें पता है अगर ये 8 है तो ये भी 8 होगी और ये भी क्या होगी 8 होगी। तो root three by four into eight का स्क्वायर मीन्स सिक्सटीन रूट थ्री। तो इस ट्रायंगल का एरिया क्या आ गया sixteen root three centimetre square. अब यहां से हमने एक मीडियन और ड्रॉ कर ली, तो अब इस तरीके से आपको तीन ट्रायंगल बिल्कुल समान रूप से दिखाई पड़ रहे होंगे, एक ट्रायंगल ये, दूसरा ट्रायंगल ये, तीसरा ट्रायंगल ये, और इन तीनों ट्रायंगल्स के मतलब इस ट्रायंगल का, इस ट्रायंगल का और इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा बिल्कुल सेम होगा। मतलब इस पूरे ट्रायंगल का जो एरिया होगा वो इस एक ट्रायंगल जी बी सी के एरिया का जस्ट क्या होगा 3 टाइम्स होगा। तो इस पूरे ट्रायंगल का जो एरिया होगा, ट्रायंगल ए बी सी का एरिया होगा वो ट्रायंगल जी बी सी के एरिया का 3 टाइम्स होगा। तो 3 टाइम्स कर दिया तो 3 इंटू सिक्सटीन रूट थ्री, तो आंसर क्या आ गया forty eight root three centimetre square. तो ये रिक्वायर्ड आंसर था बच्चों इस क्वेश्चन का। उम्मीद करते हैं बहुत बेहतर तरीके से क्वेश्चन समझ पाए होंगे और बढ़िया से कहीं कोई दिक्कत नहीं आई होगी। तो चलिए अब इजाजत दीजिए, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। Two circles touch each other externally, दो वृत्त हैं जो बाहर बाहर से एक दूसरे को टच करते हैं। The sum of their areas is 135 centimetre square और उनके क्षेत्रफलों का योग कितना है 130 pi centimetre square. And the distance between their centres, और उनके केंद्रों के बीच की जो दूरी है वो कितनी है 14 सेंटीमीटर। तो कह रहा है the radius of smaller circle is, तो छोटा जो सर्कल है उसकी रेडियस क्या है। ठीक है, चलो बच्चों देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। पहले सिचुएशन समझ लो क्या है। जैसे एक ये सर्कल है, एक छोटा सर्किल ऐसे बाहर बाहर टच कर रहे हैं, यहाँ पर टच कर रहे हैं, इसका सेंटर ये है, इसका सेंटर ये है, तो इसकी रेडियस अगर हम आर वन कंसीडर कर लें तो इसकी रेडियस क्या हो जाएगी बच्चों, are to. ये इसका सेंटर है, ये सी वन हो गया, ये सी टू हो गया, ये इसका सेंटर सी वन है, ये इसका सेंटर है सी टू, और इस सर्किल की जो रेडियस है वो आर वन है, इस सर्किल की रेडियस क्या है, are to है। दो सर्कल्स हैं, दोनों एक्सटर्नली मतलब बाहर बाहर एक दूसरे को टच कर रहे हैं। एक बड़ा सर्किल हमने ले लिया है, एक छोटा सर्किल ले लिया। जो बड़ा सर्किल है उसकी रेडियस आर वन है, जो छोटा सर्किल है उसकी रेडियस क्या है, are to है। बड़े सर्किल का सेंटर है सी वन, छोटे सर्किल का सेंटर है सी टू। क्लियर है, इतनी बात समझ में आई? अब देखो बोल रहा है कि इनके सेंटर्स के बीच की दूरी, सेंटर्स के बीच की दूरी मीन्स सी वन सी टू, जो सी वन सी टू है वो कितना है, वो कितना है बच्चों, 14 सेंटीमीटर है ना। और सी वन सी टू क्या है, यहां से देखो सी वन से सी टू के बीच की डिस्टेंस क्या है, R one plus R two, means ये कितना हो जाएगा, R one plus R two. Means indirectly ये बोला गया है कि दोनों सर्किल की जो रेडियस है उसका सम क्या है बच्चों, 14 सेंटीमीटर। इस पॉइंट का मतलब समझ में आया कि दोनों के केंद्र के बीच की जो दूरी है वो 14 सेंटीमीटर है। मींस सी वन सी टू कितना है, 14 सेंटीमीटर, और सी वन सी टू का मतलब क्या है, सी वन से सी टू तक की अगर बात करें तो R one plus R two, मतलब दोनों सर्कल्स की जो रेडियस है उनका सम क्या है, 14 सेंटीमीटर। तो एक चीज ये इनडायरेक्टली हमको पता चल गई कि R one plus R two equal क्या है, 14 सेंटीमीटर। क्लियर। अब अगर हम इनके एरियाज की बात करें तो इस सर्किल का एरिया जिसकी रेडियस आर वन है, इसका एरिया क्या होगा बच्चों, इसका एरिया होगा पाई आर वन स्क्वायर होगा ना, प्लस इस सर्किल का एरिया क्या होगा, पाई are to square. और दोनों सर्कल्स का जो एरिया है वो टोटल कितना है, 130 पाई। कितना दिया है, 130 पाई, तो 130 पाई के इक्वल कर दिया। अब बच्चों अगर हम इधर पाई से को कॉमन कर ले तो क्या आएगा, R one square plus R two square आएगा ना, इक्वल 130 पाई आया। अब ये पाई से बच्चों pi cancel, means R one square plus R two square equal क्या हो गया, 130 आया। R one plus R two equal क्या है, 130 है, ठीक है ना। अब देखो हमारे पास ऑप्शंस तो अवेलेबल है नहीं, ऑप्शंस अवेलेबल होते तो हम लोग इसको ऑप्शन से भी कर सकते थे, ऑप्शन होते तो पता चल जाता है, सेटिस्फाई करा के देख लेते और हो जाता है। बट यहाँ पर हम क्वेश्चन सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो हमें बिना ऑप्शंस के इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए R one square plus R two square equal क्या है, 130 है। और चलिए सॉल्व करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, R one square Plus R two, R two को भी आर वन के टर्म में ले आओ, जिससे कि पूरा का पूरा एक टर्म में आ जाए, या तो पूरा क्वेश्चन are to में आ जाए या पूरा क्वेश्चन आर वन में आ जाए। तो यहाँ से are to की वैल्यू बच्चों क्या आ जाएगी, फोर्टीन माइनस आर वन आएगी कि नहीं आएगी। तो जहाँ पर are to लिखा है वहां पे हम लिख सकते हैं फोर्टीन माइनस आर वन का स्क्वायर। बच्चों R one plus R two equal कितना दिया है, फोर्टीन, तो इससे are to की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर्टीन माइनस आर वन होगी कि नहीं होगी। अब ये प्लस ये इक्वल कितना गिवन है, वन थर्टी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा बच्चों आर वन स्क्वायर प्लस, अब ये बच्चों ए माइनस बी का फॉर्मेट बनाए, ए माइनस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर, तो फोर्टीन का square one ninety six plus B square means R one square minus two A B मतलब two into fourteen, two into fourteen, two into fourteen into R one equal क्या हो जाएगा, वन थर्टी। अब देखो R one square plus one ninety six plus R one square minus fourteen two जा twenty eight R one equal one thirty. R one square plus R one square two R one square minus twenty eight R one equal one thirty minus ये उधर चला जाएगा तो वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा बच्चों, है ना। तो two R one square minus twenty eight R one equal क्या, क्या, क्या हो जाएगा, वन थर्टी में वन नाइन्टी सिक्स माइनस करेंगे तो वन हंड्रेड फोर आ जाएगा। इसको सेम साइड में ले आएंगे बच्चों तो ये फाइनली हो जाएगा two R one square minus twenty eight R one minus one hundred four equal zero हो जाएगा। अब ये यहाँ देखो ये सारे की सारी चीज़ें टू से डिविजिबल हैं तो टू से डिवाइड कर दो तो ये फाइनली क्या हो जाएगा, R one square minus fourteen R one minus fifty क्या हो जाएगा, फिफ्टी टू इक्वल क्या हो जाएगा बच्चों, जीरो, है ना। तो कितना हो जाएगा ये, इस तरीके से यहाँ पर सॉल्व करके हमारा कितना आ गया, two R one square minus twenty eight R one minus one hundred four equal zero था। तो इसको सॉल्व करके टू से सारी नंबर से डिविजिबल हैं तो टू से डिवाइड कर दिया तो बच्चों क्या आ जाएगा, ये ये इस तरीके से आ जाएगा R one square minus fourteen R one minus fifty two equal zero. अब फिफ्टी टू वन या फिफ्टी टू ऐसे फैक्टर्स करने हैं कि फोर्टीन आ जाए। फोर्टीन कैसे आएगा बच्चों, कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका बच्चों यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम, वन थर्टी माइनस नाइन्टी six करेंगे तो ये हो जाएगा आपका इसको सही कर लेते हैं, 130 माइनस 196 करेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, two R one square minus twenty eight R one, one nine, one thirty में वन नाइन्टी सिक्स माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का कितना आ जाएगा, 66 आ जाएगा। और इसको सेम साइड में लाएंगे तो ये हो जाएगा बच्चों two R one square minus twenty eight R one plus sixty six equal zero. अब पूरे में 2 क्या है, कॉमन हो जाएगा तो ये हो जाएगा R one square minus fourteen R one plus thirty three equal zero. अब 33 ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया, द्विघात समीकरण बन गया, द्विघात समीकरण बन गया मतलब दो रूट निकल के आएंगे। और सॉल्व कैसे करेंगे, 33 बन जाए, 33 के ऐसे फैक्टर्स की 14 आ जाए, 11 थ्री जा 33 होता है और 11 थ्री 14 भी होता है, 11 एंड 3 क्या होता है 14, और 11 थ्री जा क्या होता है 33। तो इस तरीके से इसके फैक्टर्स करेंगे तो क्या हो जाएगा, R one square minus eleven R one minus three R one plus thirty three equal zero. अब एक पेयर ये बन गया बच्चों, एक पेयर ये बन गया, तो इसमें आर वन कॉमन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, R one minus eleven minus three common हो जाएगा तो आर वन माइनस इलेवन। अब पूरे में आर वन माइनस इलेवन तो इसके फैक्टर्स हो जाएंगे आर वन माइनस इलेवन और R one minus three equal zero. अब either, either R one minus eleven equal zero तो आर वन की वैल्यू क्या आ जाएगी eleven, either R one minus three equal zero तो इससे आर वन की वैल्यू क्या आ जाएगी 3, है ना। तो या तो आर वन की वैल्यू क्या होगी 11, या तो आर वन की वैल्यू क्या होगी 3, बट आर वन क्या है, बड़े वाले सर्किल की रेडियस है, बड़े वाले सर्किल की रेडियस है मतलब ये ज्यादा होगी, मींस यहां पर आर वन की वैल्यू क्या आएगी 11। आर वन की वैल्यू अगर 11 है तो जाहिर सी बात है दोनों की रेडियस का सम क्या था बच्चों 14 था। तो in fact if R one equal 11 then R two equal क्या आ जाएगा 3। तो सेकंड वाला जो रेडियस है, जो सेकंड वाला सर्किल है उसकी रेडियस क्या आ जाएगी आर टू इक्वल 3 सेंटीमीटर। समझ में आया बच्चों? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, क्योंकि स्मॉलर पूछा गया था, स्मॉलर सर्किल की रेडियस क्या होगी, तो स्मॉलर सर्किल की रेडियस बच्चों क्या निकल के आई 3 सेंटीमीटर। और अगर पूछता कि बड़े वाले सर्किल की रेडियस क्या होगी तब आपका आंसर क्या आ जाता 11 सेंटीमीटर, है ना। तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन था, समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे तरीके से। फिगर आपको हमने पहले ही क्लियर कर दिया था। यहाँ दोनों सेंटर्स के बीच की डिस्टेंस 14 थी, mean C one C two equal 14 था, और C one C two exactly था क्या R one plus R two, R one plus R two यही तो सी वन सी टू है, means R one plus R two equal क्या है 14, ये हो गया। फिर इस सर्किल का रेडियस, इस सर्किल का एरिया क्या आएगा बच्चों, पाई आर वन स्क्वायर। इस सर्किल का एरिया क्या आएगा, पाई are to square. और दोनों सर्किल के एरिया का सम क्या दिया था, 130 पाई। तो दोनों का सम हमने 130 पाई के इक्वल कर दिया। तो इससे एक इंफॉर्मेशन आ गई R one square plus R two square equal 130। अब पूरे को किसी एक में कन्वर्ट कर लिया, तो जैसे हमने यहाँ पर R one square plus R two की जगह आर वन के फॉर्म में वैल्यू रखेंगे तो R one plus R two equal fourteen है, तो इससे are to की वैल्यू बच्चों क्या आ जाएगी, फोर्टीन माइनस आर वन। तो वहां पर लिख दिया फोर्टीन माइनस आर वन, और इसके बाद इसको धीरे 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 करके सॉल्व कर लिया तो हमें आर वन की वैल्यू 11 या आर वन की वैल्यू 3 मिल गई। अब आर वन की वैल्यू 11 ही क्यों एक्सेप्ट करी गई, क्योंकि आर वन बड़े वाले सर्किल की रेडियस है, तो अगर उसकी रेडियस हम 3 ले लेंगे तो जाहिर सी बात है छोटे वाले रेडियस की, छोटे वाले सर्किल की रेडियस क्या आ जाएगी 11, जबकि ऐसा तो नहीं हो सकता, छोटे वाले सर्किल की रेडियस कम होगी, बड़े वाले सर्किल की रेडियस क्या होगी ज़्यादा। तो इसलिए अगर 11 की कंसिडरेशन की बात है तो 11 क्या होगा, बड़े वाले सर्किल की रेडियस, और दोनों की रेडियस का सम क्या था, 14 था, तो 14 में से अगर एक 11 है तो दूसरे सर्किल मतलब छोटे सर्किल की रेडियस क्या आ जाएगी, 3 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से बच्चों ये क्वेश्चन क्या किया गया है, सॉल्व किया गया है, और उम्मीद करते हैं कि आपने बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को समझा होगा। चलिए अब बढ़ चलते हैं आगे और देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन क्या है।